हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। और आज हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 151, जो कि oxford junior english translation का एक एक्सरसाइज है। इस एक्सरसाइज में हम लोग करने वाले हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस, जो कि बहुत ही सिंपल तरीका से हम बनाएंगे। साथ ही साथ इसी का पैसिव वर्जन भी हम करेंगे। ढेर सारे पैसिव सेंटेंसेस आप लोगों को दिए जाएंगे जो कि पास्ट इंडेफिनिट में होंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बगल में आने वाले घंटी का आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए। अगर आप लोग ये काम सबसे पहले हमसे बोलने से पहले आप लोग कर लिए हो तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को इसे बनाना है तो आप लोगों के लिए स्ट्रक्चर जरूरी है, तो पहले मैं आप लोगों को स्ट्रक्चर बता देता हूं। तो पहले देख लेते हैं हमारा पहला सेंटेंस क्या है। ठीक है, तो पहला सेंटेंस के लिए यहाँ पर देखिए हमारा पहला सेंटेंस लोड हुआ, उसने पढ़ाया। ठीक है, उसने पढ़ाया, यह एक पास्ट इंडेफिनिट टेंस का वाक्य है। ठीक है, तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे, सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर स्ट्रक्चर। अगर आप लोग इसे बनाना चाहोगे, अगर आप लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को देखा होगा तो उसमें होता है कि आई मतलब कि सॉरी आई हमने बोला सब्जेक्ट प्लस वर्ब लगा देंगे, तो भैया वो V5 बोल दीजिए या V1 बोल दीजिए, तो वो हो जाएगा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का स्ट्रक्चर। तो उसी तरह से जो भी इंडेफिनिट के अंतर्गत आता है उसमें हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब जो बोले वो नहीं लगता। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर देखें, आप लोगों को स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, यहाँ पर स्ट्रक्चर दिख रहा होगा कि मान लीजिए कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब टू यहाँ पर लगाया जाता है। अगर आप पास्ट में चलें तो वर्ब टू का हम यूज करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले तो हम इसे बनाएंगे। तो आप लोग अगर कॉपी कलम लेके बैठे हुए हैं तो आप लोग उस स्ट्रक्चर जो हमने आप लोगों को अभी दिखा रहे हैं वो आप लोगों को क्या करना है, नोट कर लेना है। चलिए हम आगे चलते हैं। जब पैसिव का सेंटेंस आएगा तो आप लोगों को पैसिव का भी यहाँ पर स्ट्रक्चर शो होगा, आप लोग लिख लीजिएगा। चलिए हम इसे बनाएंगे किस तरह से, पहले देखिए अगर हम देखते हैं क्या सब्जेक्ट प्लस मतलब कि वर्ब टू, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसने पढ़ाया, मतलब कि उसने का हो जाएगा ही, और पढ़ाया का टाउट हो जाएगा, सेकेंड रूप होता है टाउट। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं क्या लिखेंगे, ही टाउट। क्या लिखेंगे, ही टाउट। आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए हम आगे चलते हैं। आगे हम देखते हैं सेकेंड प्रश्न, मतलब सेकेंड सेंटेंस। सेकेंड सेंटेंस है हमारा कि उसे पढ़ाया गया। भैया यह क्या है, यह जो है एक पैसिव सेंटेंस है। अब पैसिव सेंटेंस को हम किस तरह से बनाएंगे वो चीज हमें देखना है। पैसिव सेंटेंस को हमें किस तरह से बनाने है। ठीक है, तो पैसिव सेंटेंस को भी बनाने के जो है बहुत ही सिंपल तरीका है। आप लोगों को पहले लिखना है सब्जेक्ट, उसके बाद वाज या वेयर। आप लोग अगर देखो जब भी आप लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का पैसिव वॉइस बनाओ तो आप लोगों को यहाँ पर वाज या वेयर का यूज किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को वाज वेयर का यूज हेल्पिंग वर्ब के रूप में करना पड़ेगा, या आप ऑक्सिलरी वर्ब बोले वो भी सही है। तो क्या लिखना है, subject plus was were plus verb three, क्योंकि पैसिव में जो होता है वह वर्ब थ्री का यूज किया जाता है। आप लोग देख रहे हो यहाँ पर हम आप लोगों को दिखा रहे हैं स्ट्रक्चर, आप लोगों को क्या करना है, नोट कर लेना है। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे। भैया पहले कहा जा रहा है कि सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट हमारा क्या है, ही। अब देखिए उसके बाद वॉज या वेयर, तो ही के साथ हम वॉज लगाएंगे तो हम लिखेंगे he was. अब देखिए पढ़ाया का मतलब थर्ड रूप लगाना है तो थर्ड रूप भी इसका हो जाता है, वो हो जाता है टाउट। ठीक है, क्या लिखना है, he was tout. ठीक है, तो ये देखिए हमारा है he was tout. ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया। और आप लोगों को इस तरह से पढ़ने में कैसा लग रहा है, मजा आ रहा है, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, उसे भी थोड़ा सा मजा दिला दीजिए। ठीक है, तो आपके दोस्त भी बोलेंगे हाँ भाई बहुत अच्छा मिला हमको पढ़ने के लिए, तो आप लोग अपने दोस्त में जितना हो सके शेयर कर दीजिए प्लीज हमारे लिए, ठीक है। और भी बच्चों तक पहुंचे हमारी जो पढ़ाई है, आप लोगों को अच्छा लगता है दूसरों को भी अच्छा लगेगा, थोड़ा सा एक बार शेयर करके देखिए, ठीक है, वो आपका नाम जरूर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं प्रश्न, सॉरी क्या मैं प्रश्न प्रश्न लगा रखा हूँ क्योंकि दूसरे चैनल जो है हमारा नीतीश ट्यूटोरियल नाम से, उस पर आप लोगों को पढ़ाए जाते हैं 12th के एग्जाम की पूरी तैयारी करवाई जाएगी। 2022 जो है आ रही है, क्या बोल रहा हूँ, आ रहा है, ठीक है। तो 2022 में जो 12th का एग्जाम होने वाला है उसका पूरा फोकस मतलब तैयारी हो रही है उस चैनल पर। वीडियो आना शुरू हो गया, आप लोगों को मैं बार बार बोलता हूं कि वीडियो आना शुरू हो गया, जो भी आपके दोस्त है, फ्रेंड है या आप है, तो वो जाकर के पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाकर के देख लीजिएगा, या आपको आई बटन में भी मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम आगे। तो अगला हमारा जो प्रश्न है थर्ड प्रश्न, यहाँ पर देखिए थर्ड प्रश्न यहाँ पर आया, रवि ने मारा, रवि ने मारा। अब देखिए ये किस सेंटेंस, मतलब यह सेंटेंस जो है यह टेंस का है या पैसिव वॉइस का, ये आप लोगों को बताने हैं। तो भैया हम थोड़ा सा वेट करेंगे, अगर आप लोग कमेंट में लिख दो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो चलिए हम बताते हैं। यह जो है मतलब टेंस का वाक्य, मतलब प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडेफिनिट tense का वाक्य। तो भैया हम किस तरह से बनाएंगे, पहले सब्जेक्ट उसके बाद वर्ब टू, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं किस तरह से हमें बनाना है, ठीक है। तो सिंपल तरीका है, क्या लिखेंगे, रवि। अब देखिए वॉज तो हम यहाँ पर लगा नहीं सकते, ठीक है, वॉज लगा नहीं सकते, तो यहाँ पर हम किस तरह से बनाएंगे, अगर वॉज हम नहीं लगा सकते तो भैया हम किस तरह से बनाएंगे, लिखेंगे रवि, ठीक है, रवि। और यहाँ पर आप लोगों को क्या होता है, मारना का होता है किल, ठीक है, क्या होता है, किल। तो अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, अगर हम इसका सेकेंड रूप लगाए तो हो जाता है किल्ड, और थर्ड रूप भी इसका किल्ड ही होता है। तो हमने क्या लिखा, रवि ने मारा मतलब रवि किल्ड, ठीक है। तो रवि किल्ड, चलिए हम यहाँ पर लिखते हैं रवि किल्ड, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीका से हमने बना दिया। दो तीन सेंटेंस को हम समझाएंगे, उसके बाद आप लोगों को बना करके दे देंगे। आप लोगों को चेक करना है, जो समझ में नहीं आए वो कमेंट में आप लोगों को पिक कर देना, ठीक है। चलिए अगला सेंटेंस, हम चौथा सेंटेंस देखते हैं। चौथा सेंटेंस है रवि मारा गया, मतलब क्या, यह एक पैसिव वॉइस है क्योंकि मारा गया किसी के द्वारा, ठीक है। जब और एक बात बता दूं, जब किसी के द्वारा की बात आ जाए, किसी के द्वारा वह काम हो रहा है, तो मतलब क्या हुआ, मतलब वह पैसिव में चला गया, ठीक है। चलिए इसका क्या बनेगा, रवि वॉज किल्ड, क्योंकि अगर आप लोग अभी देखो पास्ट इंडेफिनिट का जो अगर बनाए हम पैसिव में, सॉरी बहुत ज्यादा मैं बोलता हूँ, ठीक है, पैसिव में बनाए तो वह क्या हो जाता है, वॉज या वेयर का हम यूज करते हैं। तो आपका सब्जेक्ट जिस हिसाब से रहेगा उसी हिसाब से वॉज या वेयर का यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग बोर हो रहे हो तो थोड़ा देर वीडियो को रोक दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को अच्छे से पढ़ने हैं। चलिए चार पांच सेंटेंस हम कर लेते हैं अच्छे तरीके से। देखिए रवि मारा गया मतलब रवि वॉज किल्ड, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए हम अगला सेंटेंस देखिए। अगला सेंटेंस हमारा पांचवा, कि मैंने आदेश दिया, मतलब मैंने आदेश दिया, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल तरीका से, तो चलिए हम इसे बनाते हैं। किस तरह से बनाएंगे, इसे बनाएंगे I ordered. अब वाई क्यों हमने बनाया, मैंने आदेश दिया, किसी के द्वारा तो नहीं हो रहा ना, मेरे द्वारा हो रहा है और मैंने ही बोला है, तो यह क्या हुआ, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में चला गया, इसलिए हमने लिखा I ordered, ठीक है। क्या लिखा हमने, I ordered, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीका से फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता रहा हूं। आप लोगों को अगर अच्छा लगे ना तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूं आप लोगों को अच्छी तरह से समझाने की, ठीक है। चलिए हम आगे देखते हैं, आगे हमारा क्या दिया गया है। अगला सेंटेंस हमारा देखिए, छठा सेंटेंस हमारा क्या दिया गया है, छठा सेंटेंस है हमारा कि मुझे आदेश दिया गया, मुझे आदेश दिया गया, ठीक है। तो भैया हम इसे किस तरह से बनाएंगे, क्योंकि यह जो है वह चला जाता है पैसिव में, ठीक है। जब पैसिव में आ जाए तो आप लोगों को करना कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो चलिए, तो हमने यहाँ पर क्या करना है ना, देखिए I was ordered, जब वॉज वेयर तो लगाना ही है भैया, तो वॉज वेयर तो फटाफट हम लगा देंगे, आई के साथ तो वॉज लगेगा ही। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। सातवां सेंटेंस हमारा यहाँ पर हो रहा है लोड। देखिए एक कुआं खोदा गया, एक कुआं खोदा गया, तो यहाँ पर भी बहुत सिंपल है, किसी के द्वारा खोदा गया, या तो मेंशन नहीं है ना, हमने खोदा है, हमने बोला तो नहीं खोदा है तो नहीं, तो जो जिसके द्वारा खोदा गया मतलब किसी के द्वारा खोदा गया, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, या एक पेशी में है तो वॉज लगा देंगे। क्या लिखेंगे, a well was dug, dug मतलब क्या कि खोदना, ठीक है। ये थर्ड रूप होता है डिग, मतलब थर्ड रूप हो गया डिग, तो अगर हम देखें सेकंड रूप तो इसका हो जाएगा डग, थर्ड रूप भी होता है डग, ठीक है। चलिए हम अगला प्रश्न देख, सॉरी अगला सेंटेंस देखते हैं। आठवां नंबर सेंटेंस हमारा यहाँ पर है कि एक पुल बनाया गया, एक पुल बनाया गया, तो भैया बना देंगे बनाया गया किसी के द्वारा, तो यह पेशी में, तो क्या लिखेंगे, ब्रिज वाज बिल्ट, सेकेंड रूप, ठीक है। क्या लिखना है, ए ब्रिज वाज बिल्ट, मतलब कि किसी के द्वारा बनाया गया, ठीक है। तो भैया हमें थोड़ा सा फील हो रहा है, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा क्योंकि बहुत मेहनत लग रही है, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पर क्या होगा। अगला सेंटेंस हमारा क्या है, थोड़ा सा वेट कीजिए। अगला सेंटेंस हमारा नौवां सेंटेंस है कि लड़के पढ़ाए गए, किसी के द्वारा पढ़ाए गए भैया, तो यहाँ पर हम किस तरह से बनाएंगे चलिए देखते हैं। लिखेंगे बॉयज वेयर टाउट, मतलब क्योंकि एक से अधिक लड़के हैं, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, बॉयज वेयर टाउट, टाउट मतलब क्या पढ़ाना, और यार सेकंड रूप होता है, सेकंड रूप भी होता है और थर्ड रूप भी होता है, सॉरी मिस्टेक हो गया, क्योंकि सेकंड और थर्ड दोनों सेम होते हैं, टाउट टाउट, ठीक है। चलिए हम आगे देखते हैं। आगे हमारा सेंटेंस यहाँ पर लोड हो रहा है, सेंटेंस है कि उसे पीटा गया, उसे पीटा गया, मतलब देखिए he was beaten, he was beaten, ठीक है। सबका वही होगा फ्रेंड्स, सेकंड और थर्ड रूप दोनों एक ही होता है, बीटन, ठीक है। हम चलते हैं हम आगे, और आगे का सेंटेंस हमारा यहाँ पर हो रहा है लोड, कुछ पेड़ लगाए गए, कुछ पेड़ लगाए गए, तो किस तरह से हम बनाएंगे वो देखेंगे, ठीक है। कुछ पेड़ लगाए गए मतलब देख लेते हैं यहाँ पर सम ट्रीज वेयर प्लांटेड। अगर बगल से थोड़ी सी नॉइज आ रही होगी तो इसके लिए सॉरी फ्रेंड्स, क्योंकि गांव में हूँ और इसके लिए यहाँ पर जो है थोड़ा सा इधर उधर से आवाज आती रहती है, ठीक है। यहाँ बाजा वहां बाजा बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है। तो हमने लिखा कुछ पेड़ लगाए गए, some trees were planted, some trees were planted, ठीक है। आप लोगों को समझ में आ गया। देखिए सम ट्रीज मतलब कुछ पेड़, वेयर तो लगेगा क्योंकि यह पैसिव में किसी के द्वारा लगाया गया है, प्लांटेड मतलब हो गया कि लगाना, प्लांटेड मतलब लगाना, प्लांट मतलब हो जाता है लगाना, और प्लांटेड मतलब भी होता है लगाना, लेकिन यह एक सेकेंड नहीं थर्ड रूप है, ठीक है। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा उम्मीद करता हूं। अपने दोस्तों में अगर अभी भी आपने शेयर नहीं किया ना, जल्दी से शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स। आप ही लोगों पर मेरी थोड़ी सी उम्मीद जुड़ी हुई रहती है। अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देते हो तो मेरा मोटिवेशन बढ़ता है और आप लोगों के लिए रेगुलर वीडियो लाना पड़ता है, क्योंकि आप लोग हमें इतना प्यार जो करते हो, ठीक है। चलिए हम आगे देखते हैं। अगला सेंटेंस हमारा जो 12वां सेंटेंस है कि एक गाड़ी खरीदी गई, ठीक है, एक गाड़ी खरीदी गई, ठीक है। चलिए एक गाड़ी खरीदी गई मतलब एक कार वाज परचेज्ड। बहुत ही सिंपल तरीका से हमने यहाँ पर आप लोगों को बताया, कार वाज परचेज्ड मतलब एक गाड़ी खरीदी गई।
तो किसी के द्वारा खरीदी गई ना, तो ये क्या हो गया, यह पैसिव। आप लोगों को अब जो है ना किसी भी सेंटेंस को समझने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि वहां पर अगर किसी के द्वारा होता है तो आप लोग समझ जाएंगे यह एक पैसिव वॉइस में है। आप लोगों को क्या करना है ना, नोट करते जाना भैया, एक बार चेक भी कर लेना है। चलिए देखते हैं अगला सेंटेंस, हमारा 13वां सेंटेंस यहाँ पर लोड हो रहा है। 13वां सेंटेंस है कि उस पेड़ को काटा गया, उस पेड़ को काटा गया। चलिए उस पेड़ को काटा गया हम किस तरह से बनाएंगे, that trees, sorry that tree होगा, ठीक है, वहां पर लिखा हुआ मैंने ट्रीज बोल दिया। क्या लिखना है, that tree was cut down. Down हमने क्यों लगाया, अगर डाउन नहीं भी लगाएंगे तो वो सही है, लेकिन अगर आप लोग देखो पेड़ जब कटता है तो वह कहाँ आता है, धरा पर आता है, मतलब धरती पर आता है, अर्थ पर आता है ना, तो नीचे मतलब नीचे आया, डाउन आया, डाउन हुआ ना, ऊपर थोड़ी उड़ जाएगा, मतलब किसी भी पेड़ को काटेंगे वो ऊपर उड़ जाएगा नहीं ना, तो वह नीचे आएगा, तो मतलब डन, कट डाउन। अगर कट डाउन लगा देते तो हमारा जो सेंटेंस है वह एक प्रोफेशनल लगता है, इसलिए हमने यहाँ पर डाउन का यूज किया। अगर आप लोग डाउन का यूज नहीं करते हो तो ये भी सेंटेंस सही है, ठीक है, कोई भी इसे नहीं काट सकता, ठीक है। तो चलिए that tree was cut down, ठीक है। चलिए अगला सेंटेंस है कि 14वां नंबर सेंटेंस है कि मुझे प्यार किया गया, किसी के द्वारा भैया किया गया या पैसिव में होगा, तो चलिए हम इसे किस तरह से बनाएंगे, I was loved, मतलब किसी के द्वारा प्यार किया गया, तो मुझे मतलब आई और वॉज तो लगेगा ना, वॉज वेयर लगता है, तो क्योंकि यह पैसिव है तो हमने लिखा वॉज, अब थर्ड रूप लगा दीजिए ना, तो मतलब प्यार का हो गया लव और थर्ड रूप हो गया लव्ड, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए हम आगे चलते हैं, ठीक है। 15वां नंबर सेंटेंस हमारा देखिए, 15वां नंबर सेंटेंस यहाँ पर लोड हो रहा है, आपको आदेश दिया गया, आपको आदेश दिया गया, मतलब कि किसी के द्वारा आदेश दिया गया, हमने आपको या आपने अपने आप को आदेश नहीं दिया, मतलब किसी के द्वारा दिया गया। भैया यह भी एक पैसिव है, तो इसे हम बनाएंगे इस तरह से, you were order, you were order, ठीक है। यहाँ पर थर्ड रूप हमने लगाया, आदेश देना का होता है ऑर्डर, और इसका अगर थर्ड रूप लगा दे तो ऑर्डर, ठीक है। तो you where, क्योंकि आपको का यू हो गया, यू के साथ हम वेयर का यूज करते हैं, ऑर्डर हो जाएगा, तो इस तरह से हम बनाएंगे। चलिए अगला सेंटेंस हम देखते हैं, अगला है 16 नंबर सेंटेंस, और यहाँ पर 16 नंबर सेंटेंस है कि उनसे अनुरोध किया गया, उनसे अनुरोध किया गया, मतलब किसी के द्वारा किसी को अनुरोध किया गया, इस तरह से आप लोग समझ सकते हो। मान लीजिए उनसे अनुरोध किया गया, मतलब कि आपसे हम अनुरोध कर रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, तो ये इस तरह से सेंटेंस हुआ, ठीक है। तो हम दोनों के बीच से नहीं है बात हो रही, हमने आप लोगों को तो बोल दिया, ठीक है, तो लेकिन उनसे अनुरोध किया गया, किसी के द्वारा उनसे अनुरोध किया गया, मतलब आपसे जो हमने अनुरोध किया, मेरे द्वारा आपसे अनुरोध किया गया कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, किसी ने इस बात को बोला, ठीक है, यहाँ पर मेरा नाम नहीं आएगा, लेकिन उसने बोल दिया, उसके द्वारा अनुरोध, मान लीजिए उनसे अनुरोध किया गया, मतलब आपका तो नाम आ रहा है ना, उनसे अनुरोध किया गया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है भाई, थोड़ा सा प्रमोशन हो रहा है तो कर ले सेंटेंस के द्वारा, ठीक है। चलिए हम बनाते हैं इसे किस तरह से बनाएंगे, बहुत ही सिंपल तरीका है भैया। यहाँ पर हम बनाएंगे दे वर रिक्वेस्टेड, मतलब कि रिक्वेस्ट मतलब होता है अनुरोध करना, और रिक्वेस्टेड मतलब भी तो वही होता है ना, क्योंकि ये थर्ड रूप है। अब क्यों लगाया हमने थर्ड रूप, तो आप लोग समझ गए होंगे, यह पैसिव में है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को क्या मजा आ रहा है इस वीडियो में, और आप लोगों को हमने जो एक पूल दिया था, ठीक है, आज या कल ही दिया था, सॉरी कल दिया था हमने, और अगर आप लोगों को उस पूल में अटेंड नहीं हुआ ना तो आप लोग, सॉरी क्या बोला, हुए नहीं हुए, अरे भाई मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आपने उस पुल में अटेंड नहीं हुए है ना तो आप लोग जाकर के एक बार अटेंड कर लीजिएगा। वहां पर ये लिखा हुआ है कि आप लोग ट्रांसलेशन का ट्रिक जानना चाहते हैं, अगर हाँ तो उसमें यस लिखिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, आप लोग नो लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए हम अगले सेंटेंस को देखते हैं। अगला सेंटेंस हमारा 17 का, और 17 से जो हमारा सेंटेंस है वह है राम ने हम लोगों को पढ़ाया। <clears throat> Sorry, Ram ने हम लोगों को पढ़ाया, तो राम के द्वारा हम लोगों को पढ़ाया गया ना। तो चलिए भैया बनाते हैं इसे। तो चलिए हमने लिखना है Ram taught by us, why. अपने यहाँ पर हमने क्या कर दिया भैया, राम ने हम लोगों को पढ़ाया, राम के द्वारा हम लोगों को पढ़ाया गया, तो ये तो पैसिव में आ जाएगा। क्यों आएगा ये भी चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि भैया यहाँ पर तो हमने किसी के द्वारा है, बट यहाँ पर हमने जो है वॉज वेयर का यूज क्यों नहीं किया, या पैसिव है भी या नहीं भी, आप लोगों के मन में ऐसे ऐसे सवाल खटकते होंगे, ठीक है। तो भैया यह पैसिव नहीं है, क्यों? आप लोग ये पूछ सकते हो ना क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए जिसके द्वारा वो काम हो रहा है उसको यहाँ पर मेंशन किया गया है। राम ने हम लोगों को पढ़ाया गया, मतलब हमने हमें पढ़ाया गया, और हम ही बोल रहे हैं कि राम ने हम लोगों को पढ़ाया, तो यहाँ पर तो दोनों का मेंशन हो गया ना। तो यहाँ पर देखिए अब एक और बात बता दे, जब भी आप लोग पैसिव का देखो तो पैसिव में क्या होता है ना, जो जिसके द्वारा काम किया जाता है वो हाइड रहता है, वो हाइड हो जाता है। यहाँ पर एक हाइड है, राम ने बोल दिया, यहाँ पर किसी का नाम होगा, कोई खास आदमी होगा राम, उसके द्वारा हम लोगों को पढ़ाया जा रहा है, ये बात कहा जा रहा है। तो क्या लिखेंगे, राम टाउट बाय अस, मतलब यह एक पास्ट इंडेफिनिट में चला गया। फ्रेंड्स आप लोगों को समझाने में जो देरी हो जाती है ना इसके लिए सॉरी, और आप लोगों को कैसा लगता है ये तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन अगर आप लोगों को थोड़ा सा बोर फील होता है तो वीडियो को रोक करके फिर से देख लीजिए, क्योंकि अगर आप लोग समझ गए ना तो आप लोगों को कोई भी दिक्कतें आगे नहीं आने वाली, ठीक है। और कुछ दिन में ना मतलब कन्वर्सेशन स्टार्ट होने वाला है, इस एक्सरसाइजेज को खत्म करके हम कन्वर्सेशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस हमारा यहाँ पर है कि हम लोग पढ़ाए गए, मतलब यहाँ पर भैया देखिए क्या हुआ है, हम लोग पढ़ाए गए मतलब किसी के द्वारा पढ़ाए गए, उसे हाइड हमने यहाँ पर कर दिया, तो ये क्या हो गया, पैसिव में चला गया। तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे, लेकिन we were taught, मतलब हम लोग पढ़ाए गए, किसी के द्वारा पढ़ाए गए, वो हाइड है, ठीक है। चलिए हम अगले सेंटेंस को देखते हैं। अगला सेंटेंस है 19 नंबर का। 19 नंबर में है कि राम पढ़ाया गया, राम पढ़ाया गया, जिसे हम किस तरह से बनाएंगे, लिखेंगे राम वाज टाउट, राम पढ़ाया गया, बट किसके द्वारा, ये हाइड है, तो हमने क्या लिखा, यह पैसिव है, तो राम वाज टाउट, ठीक है भैया, समझ में आप लोगों को आ रहा होगा। चलिए 20 नंबर में कहा जा रहा है कि उसने एक चोर देखा, उसने एक चोर देखा, उसने चोर को देखा, मतलब क्या, दोनों चीज यहाँ पर अनहाइड है, मतलब दिखाई दे रहा है, उसने एक चोर को देखा, तो यहाँ पर तो सब कुछ दिखा जा रहा है, तो मतलब यह एक क्या है, यह एक मतलब कि प्रेजेंट बोल रहा था, यहाँ पर पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। क्या लिखेंगे, he saw a thief, मतलब सेकंड रूप लगाना है, तो हमने लिखा he saw a thief, मतलब उसने एक चोर देखा, ठीक है। He saw a thief मतलब ही मतलब उसने, सॉ मतलब देखा, ठीक है, ए मतलब एक, थीफ मतलब चोर, मतलब उसने एक चोर देखा। इंग्लिश में आप लोग जानते हो उलट पुलट हो जाता है, ठीक है। चलिए हम आगे के प्रश्न देखते हैं। आगे का प्रश्न, सॉरी सेंटेंस, आगे का सेंटेंस है कि एक चोर उसके द्वारा देखा गया। तो यहां पर देखिए एक चोर उसके द्वारा देखा गया, यहां पर कुछ भी मेंशन नहीं है उसके द्वारा, ठीक है, द्वारा लगा हुआ है, वहां पर क्या था, उसने देखा, मतलब यहाँ पर किसी के द्वारा देखा नहीं गया, उसने देख लिया, मतलब यहाँ पर तो मेंशन है, हमने यहाँ पर उंगली बताया कि उसने देखा। यहाँ पर क्या है, एक चोर उसके द्वारा देखा गया, मतलब हमें अभी मालूम नहीं है वो यहाँ पर है, उसके द्वारा देखे गया, हमने इंगित किया उसको, बहुत दूर है लेकिन हमने वहां उसको इंगित करके बताया। तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे, लिखेंगे a thief was seen by him, him लगाएंगे, सॉरी <laughs> क्या बोला था, a thief was seen by him. तो हमने यहाँ पर बाय का यूज क्यों किया, और एक बात बता दूं, जब भी आप लोग मतलब पेशी में बनाते हो ना, तो कभी कभी क्या होता है ना कि जो हमारा लास्ट वाला होता है, ऑब्जेक्ट होता है, वो सब्जेक्ट बन जाता है, <clears throat> ठीक है। तो ये कभी कभी किसी किसी मतलब बहुत ही रेयर केस में होता है, तो आप लोगों को बताऊंगा मैं कभी, वीडियो जरूर मैं बनाऊंगा अगर आप लोग कमेंट करते हो, ठीक है। तो a thief was seen by him, ठीक है। चलिए भैया हम इसे बनाते हैं, तो हमने बना दिया है a thief was seen by him. चलिए हम आगे चलते हैं। आगे है 22 नंबर में सेंटेंस की, पुराने वृक्ष काटे गए, पुराने वृक्ष काटे गए। चलिए हम इसे बनाते हैं, लिखेंगे old trees were cut down, क्योंकि यहाँ पर देखिए पुराने वृक्ष काटे गए, किसी के द्वारा काटे गए, तो हमने लिखा ओल्ड ट्रीज मतलब पुराने वृक्ष, वेयर तो लगेगा क्योंकि यह पैसिव है, कट डाउन मतलब काटा गया, मतलब वृक्ष को काटेंगे तो वह नीचे आएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला सेंटेंस है 23 में, 23 का सेंटेंस है उसने पुराने वृक्षों को काटा। क्या लिखेंगे, he cut down the old trees, मतलब उसने पुराने वृक्षों को काटा। यहाँ पर तो पूरा का पूरा सब कुछ भैया मेंशन कर दिया गया, तो क्या लिखेंगे, he cut down the old trees, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए हम आगे देखते हैं, और यह एक लास्ट सेंटेंस है, लास्ट की यह कहा गया, यह कहा गया, ठीक है। चलिए हम बना देते हैं इसे, क्या लिखेंगे, it was said, मतलब यह कहा गया, ठीक है। तो आप लोगों को किस तरह से हमने यहाँ पर बनाया, यह कहा गया मतलब किसी के द्वारा कहा गया ना, तो क्या लिखेंगे, it was said. तो फ्रेंड्स आप लोगों को यह वीडियो में पढ़ने में कैसा लगा ये भी आप लोग कमेंट करना, और अगर आप लोगों को पढ़ने में मजा आया ना तो इस वीडियो को लाइक करके, और आप लोगों को पता है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में आने वाले घंटे के आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप लोग ये काम कर लेते हो तो आप लोगों को आगे जो भी न्यू वीडियोज आएंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी, ठीक है। आप लोग एक और बात बता दूं, जो भी पुराने हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो भी नए भी है, अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब किए हो ना तो आप लोगों को रेगुलर आकर के वीडियोस देखना है, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों के हमने जो हित में ही यह वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपसे मुलाकात हुई यही बहुत बड़ी बात है। और चलते हैं हम अगले वीडियो में मिलेंगे आपसे अगले एक्सरसाइज के साथ और कुछ ट्रिक्स के भी साथ, अगर आप लोग वहां पर जाकर के पुल में अटेंड करते हो, ठीक है। चलिए हम मिलेंगे अगले वीडियो में।